नमस्कार, आप देख रहे हैं live Bihar news network. मैं हूं आपके साथ निशांत कुमार। आज हम बात करने वाले हैं बिहार की, बिहार की राजनीति की। आखिर बिहार में हो क्या रहा है? माननीय श्री नीतीश कुमार जी कभी पलट के इधर जाते हैं, कभी पलट के उधर जाते हैं। बिहार की जनता को समझ नहीं आ रहा है, बिहार के युवाओं को समझ नहीं आ रहा है आखिर बिहार में हो क्या रहा है, चल क्या रहा है। अभी हाल ही में हमारे जो सीएम है माननीय श्री नीतीश कुमार जी, उन्होंने कहा है 2025 की जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उनमें महागठबंधन का नेतृत्व तेजस्वी यादव जी करेंगे। आखिर तेजस्वी यादव जी का नाम सामने क्यों आया? आखिर क्यों उन्होंने माननीय श्री तेजस्वी यादव का नाम आगे किया 2025 के विधानसभा चुनाव के लिए? उन्होंने मुख्यमंत्री पद, यहाँ नाम जो है उनका घोषित कर दिया मुख्यमंत्री पद के लिए कि मेरे बाद, मेरे नेतृत्व, मेरे बाद जदयू और महागठबंधन का कोई नेतृत्व करेगा वो है तेजस्वी यादव जी। इससे नाराज हो गए हैं हमारे उपेंद्र कुशवाहा जी। आखिर उपेंद्र कुशवाहा जी हमारे नाराज क्यों हो गए हैं, समझ नहीं आ रहा है। बिहार का सियासी खेल आखिर चल क्या रहा है। उपेंद्र कुशवाहा जी नाराज हो गए। उनका कहना है कुछ तो डील हुई है आरजेडी और जदयू में, तभी जो है नीतीश कुमार जी तेजस्वी यादव जी का नाम आगे लेकर जा रहे हैं। वो नाराज इसलिए हो, इसलिए तो कहीं नहीं हो गए वो नाराज कि वो चाहते हैं कि लवकुश समीकरण जो है ये कहीं गड़बड़ ना हो जाए, कहीं ये तो नहीं वो चाह रहे हैं कि कुशवाहा समाज से कोई मुख्यमंत्री पद माननीय नीतीश कुमार जी घोषित करे कि मुख्यमंत्री कोई अति पिछड़ा समाज से होना चाहिए, कुछ कोई कुशवाहा समाज से होना चाहिए। उपेंद्र कुशवाहा का क्या कहना है अभी उन्होंने कुछ कंफर्म नहीं किया है, बस उनका ये कहना है कि कुछ तो डील हुई है आरजेडी और जदयू में, तभी तेजस्वी यादव का नाम सामने आ रहा है। अब क्या डील हुई है वो तो उपेंद्र कुशवाहा ही जानेंगे क्या हुई है। इस बात की पुष्टि उन्होंने अभी तक की नहीं है। उन्होंने कहा है 19 फरवरी 2023 को, आने वाले जो 19 तारीख है वो जो आ रहा है फरवरी, उन्होंने कहा है कि इस दिन हम क्लियर करेंगे हम जदयू में विलय होंगे या अपनी पार्टी खुद बनाएंगे। आगे वो क्या निर्णय लेंगे अब देखते हैं 19 तारीख के बाद क्या होता है। नाराज तो वो काफ़ी हैं, बिहार में फेरबदल चलते रहेगा, लेकिन बिहार के युवाओं का क्या होगा, बिहार के भविष्य का क्या होगा? बिहार अपमानित होती है हर जगह, हर स्टेट में, आखिर इसका क्या होगा? इस पर कुछ निदान नहीं निकल पाया है। आज़ादी कितने साल हो गए फिर भी एक भी इंडस्ट्री नहीं लगी, एक भी फैक्ट्री यहाँ पे नहीं आई है, कुछ ऐसा रोजगार अभी तक युवाओं को मिला नहीं है। युवाएं दर दर के ठोकरे खा रहे हैं। अभी भी बिहार के युवक, बिहार के लोग बाहर जाते हैं कमाने के लिए, लेकिन हमारे से नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हैं या फिर जितने मुख्यमंत्री बिहार के रहे हैं वो सिर्फ सत्ता फेरबदलने कर, सत्ता फेरबदल करने में रहे हैं। कभी इधर की राजनीति करते हैं, कभी उधर की राजनीति करते हैं, कभी जातिवाद करते हैं, तो कुछ ना कुछ करके बस सत्ता हथियाए रहते हैं। कुर्सी की लालच उनको रहती है। जो भी बिहार के मुख्यमंत्री बने हैं, किसी जाति आधार पे, किसी मुख्यमंत्री के आधार पे मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूं, बस एक बात बोल रहा हूं। बिहार का युवा ना होने के नाते, एक युवा पत्रकार होने के नाते आप सब युवा को एक संदेश देना चाहता हूं कि अगर आज के डेट में आप जैसे युवा, हम जैसे युवा आगे आके बढ़ चढ़ के हिस्सा नहीं लेंगे बिहार के विकास के लिए, तो वो दिन दूर नहीं जब बिहार की इज्जत और डूब जाएगी। बिहारियों को हक आखिर क्यों नहीं मिल रहा है? बिहारियों को उस तरह का सम्मान आखिर क्यों नहीं मिल रहा है? अगर हम जैसा आप जैसा युवा नहीं लड़ेगा ना तो बिहार और गर्त में चला जाएगा। बिहार का शिक्षा व्यवस्था देख लीजिए आप, बिहार का स्वास्थ्य व्यवस्था देख लीजिए। अच्छी इंजीनियरिंग डिग्री आपको पानी है तो बिहार से बाहर जाइए, अच्छी स्वास्थ्य व्यवस्था पानी है तो बिहार से बाहर जाइए। आखिर बिहार को हो क्या गया है? इतने सारे मुख्यमंत्री आए गए, सत्ता आई गई, फिर भी बिहार का विकास नहीं हो पाया। आखिर क्यों? इस बात को सोचिए थोड़ा, आखिर क्यों ऐसा हो रहा है? हर एक युवा को ये वीडियो देखनी चाहिए और सोचनी चाहिए। दो मिनट मेरी बातों को जरूर सोचिएगा आप लोग, आखिर क्यों ऐसा हो रहा है बिहार में। बिहार को, बिहार के लोग हर जगह क्यों अपमानित हो रहे हैं? ऐसा हम लोग क्यों नहीं कर रहे हैं कि बिहार, बिहार आए लोग बाहर से कमाने के लिए, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब, बिहार के लोग जाते हैं। ऐसा हम लोग को करना चाहिए, ऐसा है कि सरकार को करनी चाहिए ताकि वहां के लोग यहां कमाने आए, बिहार का लोग बिहार में रहे। बस यही हमारी विनती है, सरकार से भी यही विनती है, सत्ता के फेरबदल में मत रहिए, बस बिहार के लोगों का भविष्य सुरक्षित करें, बस यही उम्मीद करता हूं। और मुझे इंतजार है उस सरकार की जो बिहार को आगे ले जाए, ना कि खुद को आगे ले जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए live Bihar news network.